अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel. आज की वीडियो में भी बहुत ही यूज़फुल tipsandtricks आपके साथ शेयर की जाएंगी जो कि आपकी लाइफ को बहुत ही आसान बना देंगी, आपके सलीका मंदी में भी इजाफ़ा करेंगी और आपके पैसे भी बचाएंगी, वक्त भी बचाएंगी। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की जो पहली टिप है वो नेल कटर को लेके है। हर घर में यूज़ होता है, लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि जब हमें इस, इसकी ज़रूरत होती है ये हमें मिलता नहीं है। तो इसके लिए बहुत ही ईजी सी टिप कि हम इसको कैसे सेव करें, कैसे अपने सामने रखें। तो इसके लिए मैं यहाँ पे अपने पुराने इयरिंग्स यूज़ कर रही हूँ, इनकी मुझे और ज़रूरत नहीं है। तो अब इसको मैं देखिए किस तरह से यूज़ कर रही हूँ। ये काफ़ी बड़े हैं बैंगल के साइज़ के, लेकिन अगर बैंगल हम यूज़ करेंगे तो हमें उसको कट करना पड़ेगा। ये ऑलरेडी ऊपर से ओपन है और जहाँ से हम इसे कान में से गुजारते हैं वहाँ से मैंने इसे गुजार के नेल कटर में से बंद कर दिया है। और ये आप इस तरह से कहीं भी इसको हैंग कर सकते हैं बिल्कुल अपनी नज़रों के सामने, और जब जिसको भी चाहिए होगा, जब भी चाहिए होगा, हर वक्त अवेलेबल होगा। और यूज़ करने के बाद दोबारा से इसी तरह से हैंग किया जा सकता है। देखिए कितना हैंडी भी हो गया है। और इसी तरह से मैं इस इयरिंग को मैं इस तरह भी यूज़ कर लेती हूँ। ये जो छोटे किचन टॉवल होते हैं ये अक्सर मिलते नहीं हैं या कहीं ऐसी जगह पे होते हैं जहाँ से हमें लेने में थोड़ी सी मुश्किल होती है। तो अगर आप बिल्कुल अपने सामने इनको रखना चाहते हैं और ऐसे हैंग हों कि ये बार बार गिरे भी ना, ये इतने छोटे होते हैं कि जहाँ भी हैंग करते हैं ये गिर जाते हैं। इसके अंदर से गुजारने से ये अच्छी तरह से बाइंड हो गया और गिरेगा भी नहीं। दूसरी टिप इस बॉटल को लेके है। वाटर बॉटल या किसी भी ड्रिंक की जो बॉटल है उसका इस तरह से आपने ऊपर वाला हिस्सा जो है वो कट कर लेना है। कटर से कर लें या छुरी के साथ कर लें। ये बहुत ही हल्के से मटेरियल से बनी हुई बॉटल्स होती हैं, आसानी से ही इसका ऊपर वाला हिस्सा कट हो गया था। और इस तरह से बाकी के हिस्से को भी ये जो अगर साथ में थोड़ा सा प्लास्टिक आ जाए तो उसको कट करके मैंने इसको नीट कर लिया है। ये देखिए, अब इसको हम डिफरेंट पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे अपने रिक्लाइनर सोफ़े के साथ जो मैंने लीड लगाई हुई है उसके लिए यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए, ये इस तरह से पाँव में भी अटकती रहती है, लेकिन अगर मैं इसको इस तरह से बाइंड करूँगी, जिस तरह से हम कोई भी तार को इस तरह से लपेट के रखते हैं तो लपेट के, तो ये वाला बॉटल का जो कैप है इसके ऊपर चढ़ा दूँगी मैं। ये जितना भी आपने इसको छोटा बड़ा करना है आप आसानी से कर सकते हैं। और ये जो हमने इसका ऊपर वाला हेड काटा है इसके ऊपर इस तरह से चढ़ा देंगे। ये देखिए, अब ये अटकेगी भी नहीं मुख्तलिफ़ जगहों पे और ये देखने में भी बहुत ही अच्छी लग रही है। जब भी आपने कुछ चार्ज करना हो आप इसको निकाल के चार्ज कर लें और दोबारा से ये इसके ऊपर इसी तरह से लगा दें। है ना बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र।
इसको आप मोबाइल के चार्जर के लिए या और भी मुख्तलिफ़ तरह की वायर्स जो हैं उनको अरेंज करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए और तार के ऊपर भी मैंने लगाया है इसको। तो आज की तीसरी टिप की तरफ चलते हैं, जो कि ये मैं हमारे पास अक्सर ये सबके पास तकरीबन अवेलेबल होता है। ये बखिया उधेड़ने के लिए यानी धागा और टांका वगैरह उधेड़ने के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन हम में से बहुत सारे लोग नहीं पता होता कि इसका कौन सा हिस्सा हमने सिलाई उधेड़ते हुए ऊपर करना है और कौन सा नीचे की तरफ जाएगा। आमतौर पर इस तरह से पकड़ लिया जाता है, लेकिन ये गलत डायरेक्शन है। एक हिस्से के ऊपर रेड डॉट बना होता है तो आपने रेड डॉट वाले हिस्से को ऊपर रखना है। इस तरह से बखिया उधेड़ने में बहुत ही सहूलत रहती है और इसका रूल भी यही है कि रेड वाले डॉट को हमने ऊपर रखना है और फिर अंदर से ये शार्प वाला हिस्सा गुजार के तो इसकी टांकों को उधेड़ते जाना है। मैं आपको उधेड़ के भी दिखाती हूँ। कुछ को जस्ट स्टार्ट ही करना पड़ता है तो वो खुद ब खुद सिलाई जो है वो उधड़ती जाती है, जैसा कि ये है। मैंने जस्ट पहले टांके को प्रिक किया है तो बाकी का ये खुद ब खुद ही उधड़ता जा रहा है। ये देखिए, आप भी इस चीज़ का ख्याल रखें कि ये रेड वाला डॉट अगर ऊपर होगा तो ये ज़्यादा आसानी के साथ सिलाई को उधेड़ देगा। यकीनन ये टिप भी आपके लिए यूज़फुल होगी। तो चलिए आज की चौथी टिप की तरफ चलते हैं। अक्सर हमारे पास कुछ बारीक चीज़ें ऐसी होती हैं जो फ्लोर पे गिर जाती हैं और हमें उनकी दोबारा भी ज़रूरत होती है, और ये इस तरह के इलेक्ट्रिक हूवर भी हम सबके पास ही होते हैं। तो इसके ज़रिए मैं इसको आसानी से उठाऊंगी, क्योंकि ये जो भी चीज़ गिर जाती है उसका एक एक दाना या एक एक कभी मोती वगैरह बीड्स होते हैं तो एक एक को इकट्ठा करना काफ़ी मुश्किल होता है। तो अगर आप क्विक से इनको उठाना चाहते हैं तो ये मैंने इसके ऊपर एक सॉक्स उल्टी करके डाल दी है और इसके अंदर बाज़ के सिरे जो हैं हूवर्स के काफ़ी बड़े होते हैं गोल पाइप की तरह, उसमें तो ये बहुत ही सहूलत से हो जाता है, लेकिन ये इसका सर, सर जो है थोड़ा सा बारीक है तो मैं ये इसके साथ बटर नाइफ़ के साथ इसको अंदर को मैंने कर दिया है और अब इस तरह से मैं इसको चला दूंगी तो सारे के सारा मटेरियल मोती हो या कोई भी खाने की चीज़ हो वो इसके अंदर चली जाएगी। जैसे यहाँ पे सौंफ गिरी हुई थी तो मैंने इसको चला दिया है इसके ऊपर, ये सारे का सारा जो मटेरियल है ये अपने अंदर खींच लेगा। ये बाकी भी इस तरह से एकदम से ही इसके अंदर चला जाता है। अगर ऊपर से हम इसको प्रेशर देंगे, जस्ट बटन ऑन किया है तो अब मैं आपको निकाल के भी दिखा देती हूँ। देखिए जो सॉक्स इसके अंदर गई हुई थी तो सारा मटेरियल उसके अंदर ही जमा हो गया है। अब इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए है ना, बहुत ही क्विक से चीज़ को इकट्ठा करने वाली टिप। इस तरह हमें कोई मुश्किल भी नहीं हुई, हमें एक एक दाना भी नहीं चुनना पड़ा और कोई और झाड़ू वगैरह भी इसको नहीं लगा। तो पांचवी टिप ये लीमू को लेके है। लीमू जब यूज़ कर लेते हैं तो हम इनको फेंक देते हैं। इसके लिए मुख्तलिफ़ टिप्स यूज़ की जाती हैं, कुक करके कुछ डिश वॉश वगैरह बना लिया जाता है, लिक्विड तैयार कर लिया जाता है, लेकिन इतना टाइम नहीं होता अक्सर, तो मैं इसको क्लीनिंग के लिए इसी तरह से यूज़ कर लेती हूँ। ये सिंक है तो इसके अंदर काफ़ी कुछ जमा हुआ हुआ था, उसको मैंने हाथ से निकाल दिया। थोड़ा सा डिश वॉश लिक्विड ऐड किया है और ये जो यूज्ड Lemon है इसको इस तरह से कट लगाया है ताकि ये सारा खुल जाए। और अब इसके साथ मैं इसको रब करूँगी। इसमें इतनी ज़्यादा चमक आ जाती है कि आप ख़ुद भी देख के हैरान रह जाएंगे। इसको मैं साइड पे कर देती हूँ। लीमू के अंदर जो सिट्रस होता है, खटाई होती है, उससे सिल्वर की और स्टेनलेस स्टील की जो चीज़ें हैं उनमें बहुत ज़्यादा चमक आ जाती है, क्लीनिंग हो जाती है, दाग धब्बे साफ़ हो जाते हैं, शाइन आती है। और इसके साथ साथ लीमू के ऊपर जो इसके अंदर छिलके में तेल भी होता है, ऑयल भी होता है, वो भी बहुत ही गुड होता है इसके लिए। और सबसे बड़ी बात कि देर तक इसकी खुशबू भी आती रहेगी। इसको भी अच्छी तरह से क्लीन कर लेते हैं। अब थोड़ा सा हमने ये डिश वॉश लिक्विड साथ में यूज़ किया है झाग के लिए। आप चाहें तो वॉशिंग पाउडर भी थोड़ा सा यूज़ कर सकते हैं। ये जो भी चीज़ आप बर्तन धोने के लिए यूज़ करते हैं वो थोड़ी सी लगाएं और लीमू के साथ इस तरह से क्लीन कर लें। अब आप चमक से अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसी तरह से ये काउंटर टॉप हैं, इन पे भी कुछ ना कुछ गिर जाता है, दाग धब्बे पड़ जाते हैं। तो पहले तो मैंने इनको वैसे ही साफ़ कर लिया है, उसके बाद ये एक लीमू को कट करके, यूज्ड लीमू है, इसमें जूस नहीं था लेकिन फिर भी इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा खटाई होती है, तो उसके साथ इसको हल्का हल्का ऊपर रब कर देंगे। ये जस्ट खुशबू के लिए है और कोई इंसेक्ट्स वगैरह भी नहीं आएंगे। बहुत ही अच्छी सी खुशबू काफ़ी घंटों तक आती रहेगी। चमक भी बहुत ज़्यादा आ जाती है, दाग धब्बे भी साफ़ हो जाते हैं और क्लीनिंग का एक बहुत ही ज़बरदस्त सा एहसास भी होता है। ये देखिए ऊपर जस्ट टॉवल के साथ मैंने इसको वाइप कर दिया है। ये देखिए ओवरऑल लुक। ये जो कंटेनर वगैरह रखे होते हैं, जैसे मैंने ऑयल रखा हुआ है तो उसके नीचे मैंने एक जस्ट लिड रख दिया है डिस्पोजेबल पॉट का, ताकि ऑयल इधर उधर ना गिरे। इस तरह की छोटी छोटी टिप्स से क्लीनिंग जो है काफ़ी देर तक रहती है, हमें बार बार नहीं करनी पड़ती। तो आज की अगली टिप की तरफ चलते हैं जो कि मोबाइल को लेके है। आमतौर पर हमारा ज़्यादा टाइम किचन में ही गुजरता है, तो किचन में मोबाइल इस तरह से खड़ा करना काफ़ी मुश्किल होता है। तो उसके लिए आप कोई भी बॉटल वगैरह यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो जो भी बॉटल्स इधर किचन में पड़ी होती हैं, ये मेरे पास स्प्रे बोतल है, इसके ऊपर इस तरह से भी रख सकते हैं, सीधा भी खड़ा कर सकते हैं और रबड़ बैंड भी हम सबके पास ही होता है। इस तरह से पहले रबड़ बैंड लगाएं और इसके अंदर फ़ोन को खड़ा कर सकते हैं हम। ये देखिए, जस्ट इसको ऑन कर लें और आपको पकड़ने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आप वीडियोस वगैरह भी साथ ही आप देख सकते हैं। और अगर दो रबड़ बैंड यूज़ करना चाहें तो इस तरह से करके, ये देखिए बहुत ही आसान तरीके से ये फ़ोन सेट हो गया। यकीनन आज की tipsandtricks आपको पसंद आई होंगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।